सो गाइज आज हम बात करने वाले हैं लारावेल में कि कैसे आप सेशन की लाइफ टाइम को सेट कर सकते हैं, ठीक है। ये बेसिकली ज़रूरत तब पड़ती है, जैसे कि मैं आज अपनी बात करूँ, आज मैं जब अपनी कंपनी में काम कर रहा था तो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि लारावेल में जो एपीआई बनी थी वो एंड्रॉयड ऐप से कनेक्टेड थी एंड then वो 24 घंटे बाद लॉग आउट कर देता था यूज़र को, सेशन ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाता था, ठीक है। तो क्लाइंट का कहना था कि वो 24 घंटे बाद एक्सपायर नहीं हो, बल्कि जब तक यूज़र लॉग आउट नहीं करता, लाइफ टाइम चले जब तक लॉग आउट नहीं होगा जब तक वो सेशन एक्सपायर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए वो मैंने वन ईयर तक की उसमें लाइफ टाइम सेशन की सेट की थी, ठीक है। तो आज मैं आपको वही आइडियाज़ बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने प्रोग्रामिंग आइडियाज़ एंड एक्सपीरियंस आपको शेयर करता रहता हूँ। अगर आप चाहते हैं ऐसी एक्सपीरियंस मिलता रहे प्रोग्रामिंग का तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड then बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है पहला स्टेप रहेगा कि हम सेशन की जो लाइफ टाइम है मैं आपको एक मिनट की सेट करके दिखाऊंगा यहाँ पे, क्योंकि मैं ज़्यादा देर बैठा रहा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो सकती है, ठीक है। एंड then log in करेंगे यूज़र को, एक ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे एंड then set routes करेंगे, ठीक है। जो राउट सेटअप करने होंगे वो करेंगे। एंड then मैं यहाँ पे बिना कंट्रोलर के यहाँ पे अपना काम करने वाला हूँ स्टार्ट। तो देखिए बेसिकली यहाँ पे क्या है, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एक फॉर्म बना के रखा है, form dot blade dot P H P, जो कि मेरा व्यू है, जिसमें मैंने कुछ नहीं किया, ईमेल ली है, पासवर्ड ली है एंड then required required है एंड then ये पोस्ट मेथड के द्वारा C S R F token लगा रखा है, जिससे कि रिक्वेस्ट जो जाएगी हमारी इसी फॉर्म पे जाएगी, मतलब जो यू आर एल हिट होगा, ठीक है। तो बेसिकली ये मैंने फॉर्म बना रखा है। एंड then एक है home dot blade dot P H P, अगर यूज़र लॉगिन हो जाता है तो यहाँ पर रिडायरेक्ट होगा, ठीक है। तो ये चेक करने के लिए बनाए हैं दो मैंने फाइल, तो आप भी बना लीजिएगा, ठीक है। एंड then सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, लॉगिन कराने वाले हैं, ठीक है। लॉगिन को पहले शो कराएंगे, तो route colon colon get and then यहाँ पे मैं कर लेता हूँ स्लैश लॉगिन एंड then यहाँ पे हम फंक्शन बनाएंगे। मैं यहाँ पे कोई कंट्रोलर वगैरह नहीं बना रहा, मैं सारा काम यहीं web dot P H P में करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, रिटर्न करा दूंगा व्यू अपना। जैसे ही कोई लॉगिन टाइप करता है तो मेरा व्यू लोड हो जाना चाहिए, जो कि है फॉर्म नाम का, ठीक है। एंड then फॉर्म नाम का लोड हो गया। एंड then जैसे ही इस पर कोई पोस्ट करे रिक्वेस्ट, मतलब जैसे कि अगर कोई लॉगिन पे ही हमारा फॉर्म दिखाई देगा और लॉगिन पे ही हमारी पोस्ट होगी, ठीक है। तो पोस्ट मेथड चलेगा, क्योंकि हमने यहाँ से फॉर्म से जो है पोस्ट मेथड चलाया है, ठीक है। तो पोस्ट मेथड के लिए हम यहाँ पे पोस्ट बना लेंगे एंड then हम यहाँ पे स्लैश लॉगिन ही रखेंगे, क्योंकि हमारा जो लॉगिन पर ही पोस्ट रिक्वेस्ट आ रही होगी, ठीक है। एंड then यहाँ पे मैं क्या करूँगा, रिक्वेस्ट क्लास को यूज़ करूँगा। तो रिक्वेस्ट क्लास ऊपर भी मैं इंपोर्ट करा लूँगा, डॉलर रिक्वेस्ट एंड then यहाँ पे जो है टॉप पर मैं रिक्वेस्ट क्लास को यूज़ करूँगा, ठीक है। तो ये होती है आपकी यूज़ इल्यूमिनेट।
इल्यूमिनेट एंड then ये आपकी होती है एचटीटीपी के अंदर एंड then request class, ठीक है। तो ये रिक्वेस्ट क्लास हो गई, यहाँ पे हमने यहाँ पे इंपोर्ट करा ली। एंड then यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, जैसी लॉगिन पर रिक्वेस्ट आती है तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इफ सॉरी सॉरी यहाँ पे हम क्या कराने वाले हैं, डॉलर रिक्वेस्ट एंड then यहाँ पे हम कराएंगे सेशन, और ये नीचे से हम ये व्यू हटा देते हैं फिलहाल में। एंड then session, session के अंदर हम पुट कर देंगे क्या, हम हमारी जो ईमेल आ रही होगी फी फॉर्म से जो हमारी ईमेल आ रही है उसको हम पुट कर देंगे अपने सेशन में। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ईमेल एंड then यहाँ पे dollar request, sorry dollar request and then यहाँ पे हम अपनी ईमेल टाइप कर देंगे, ठीक है। अब जैसे ही पोस्ट मेथड रिक्वेस्ट जाएगी एंड then session आपका सेट हो जाएगा, फिर हम रिटर्न करा देंगे इसे कहाँ पे, होम पे, ठीक है। तो रिटर्न रिडायरेक्ट स्लैश होम, ठीक है। तो होम अभी हमने बनाया नहीं है, होम नाम का यूआरएल, ठीक है, तो वो हम नीचे बना लेते हैं, route colon colon get and then यहाँ पे हमारा जो है स्लैश होम, इसके अंदर भी हम यहाँ पे फंक्शन बनाएंगे एक, जिसके अंदर हम चेक करेंगे कि सेशन एग्जिस्ट करता भी है या नहीं। अगर देखिए सेशन एग्जिस्ट करेगा तो हम उसे होम पर ही रखेंगे और वरना हम यहाँ पे लॉगिन पर रिडायरेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो डॉलर रिक्वेस्ट को ही हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं एंड then request request हमने यहाँ पे यूज़ किया एंड then हम यहाँ पे चेक करेंगे dollar request sorry dollar request and then हम यहाँ पे चेक करेंगे कि सेशन है भी या नहीं, ठीक है। तो हम यहाँ पे चेक करते हैं एग्जिस्ट, ठीक है, एग्जिस्ट करता है यानी क्या नेम है हमारे सेशन का, ईमेल, ठीक है। तो हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं ईमेल है तो फिर क्या हो, यहाँ से क्या हो रिटर्न, जैसे अगर ईमेल एग्जिस्ट करती है तो हम उसे करा देंगे रिटर्न व्यू होम, ठीक है। एंड then else में हम यहाँ पे करा सकते हैं या हम डायरेक्ट यहाँ पे लिख देते हैं रिटर्न रिडायरेक्ट लॉगिन, ठीक है। एंड then slash हमने यहाँ पे लगाया लॉगिन, ठीक है गाइस। इतना काम किया अभी हमने। अभी हमने क्या किया कि लॉगिन फॉर्म लोड कराया, करा के दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। तो सारी फाइल सेव है मेरी एंड then मैं यहाँ पे टर्मिनल न्यू ओपन करूँगा, सॉरी मैं यहीं पे टर्मिनल चल चालू है मेरा, तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ P H P artisan serve, ठीक है गाइस। एंड then मैं यहाँ पे वन टू सेवन करता हूँ रन, तो यहाँ पे जो है हमारा लॉगिन है क्योंकि हम लॉगिन यूआरएल बनाए हैं। एंड then ये क्या बोल रहा है, four zero four not found, क्या यूआरएल है हमारा लॉगिन और फॉर्म है बेसिकली। दोबारा ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा मुझे अपना प्रोजेक्ट।
क्योंकि कैसे वगैरह ले ले लेता है ये प्रोजेक्ट मेरा, इसलिए। एंड देन देख सकते हैं हमारा लॉगिन चल गया, ठीक है। तो यहाँ पे कोई यूज़र ईमेल डालेगा एंड देन पासवर्ड डालेगा, लॉगिन करेगा। फिलहाल में देखिए अभी क्या है कि यहाँ पर अगर कोई लॉगिन है तो उसमें भी हमें चेक लगाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से सिंपल कॉपी करता हूँ, अगर कोई लॉगिन है यहाँ से, इसमें भी मैं रिक्वेस्ट क्लास पास करूँगा, जिससे कि मैं चेक कर लूँ कि लॉगिन है या नहीं, ठीक है। क्योंकि क्या पता कि वो होम मतलब सेशन एग्जिस्ट करता है फिर भी वो लॉगिन देख पा रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे एग्जिस्ट होता है तो हम यहाँ पे रिटर्न कर देंगे रिडायरेक्ट कहाँ पे, होम पर, ठीक है, स्लैश होम पर, एल्स सॉरी स्लैश होम पर, एंड देन रिटर्न करेंगे हम व्यू फॉर्म, ठीक है, एल्स में। तो अब हमने इतना काम कर दिया है। पहले देखिए हमने यहाँ पे किया राउट सेट लॉगिन के लिए कि अगर से, वो सेशन एग्जिस्ट करता है तो हम रिडायरेक्ट कर देंगे होम पे, एल्स फॉर्म लोड करा देंगे, ठीक है। पोस्ट रिक्वेस्ट आती है तो सेशन सेट हो जाएगा एंड देन रिडायरेक्ट हो जाएगा ये होम पर, और होम पे जैसे रिडायरेक्ट होगा तो चेक करेगा सेशन एग्जिस्ट करता है तो हमारा होम व्यू लोड करा देगा, एल्स रिडायरेक्ट कर देगा लॉगिन पर, ठीक है। इतना काम करने के बाद मैं दोबारा ऑप्टिमाइज करूंगा अपना प्रोजेक्ट, क्योंकि कैसे वगैरह मेरा ले रहा होता है इसलिए, एंड देन मैं यहाँ से सर्व कर दूंगा। अब मैं यहाँ से रिफ्रेश करता हूँ। अभी देखिए क्या है, अभी यहाँ पे जो है सेशन मैंने सेट नहीं किया है बेसिकली। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपको बताया था set session lifetime for one minute, वो आप कैसे सेट कर सकते हैं वो हम पहले करेंगे, क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा मैं। देखिए दो वे होते हैं सेशन को सेट करने के लिए। पहला वे जो होता है, आप यहाँ पे जाएं कन्फिग के अंदर, कन्फिग के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलती है session dot P H P file, ठीक है। Session dot P H P file में आओगे तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर से नीचे आओगे ना तो आपको ये मिलेगा session lifetime, ठीक है। यहाँ पे लाइफ टाइम जो होती है वन ट्वेंटी है, ठीक है। एक वे तो ये आप कर सकते हैं, लाइक यहाँ पे आप डायरेक्ट क्या करें, यहाँ पे वन लिख दें। वन लिखने से क्या होगा, आपका वन मिनट माना जाएगा, ठीक है। पर ये वे सही नहीं है, ये सही वे जो है वो ये है कि आप ई एन वी फाइल में जाएं एंड देन वहाँ से सेट करें, ठीक है। तो पहला वे हम यहाँ से देख सकते हैं कि हमने यहाँ से यहाँ से सेट नहीं करते हम बेसिकली, जो मेन वे होता है वो आप यहाँ से सेट करेंगे। तो आप जाएं यहाँ पे ई एन वी फाइल में एंड देन आपको यहाँ पे जाने के बाद एक मिलेगा session driver and session lifetime. Session lifetime में आपके दो घंटे ऑलरेडी होते हैं बाय डिफॉल्ट, आप यहाँ पे कर दें सिंपल वन, ठीक है। सिंपल वन करने के बाद अब आपका जो है यहाँ पे E N V file save होने के बाद यहाँ पे आप सर्वर को रीस्टार्ट करें। मैं थोड़ा ऑप्टिमाइज करूँगा अपने सर्वर को एंड देन सर्व करूँगा, ठीक है। एंड देन मैं यहाँ पे जो है लॉग इन करता हूँ, ठीक है गाइस। एंड देन मैं यहाँ पे डालता हूँ ईमेल वगैरह एंड देन लॉग इन करता हूँ, ठीक है गाइस।
तो अब ये मेरा लॉगिन हो चुका है एंड then मैं यहाँ से लॉगिन पे जाने की कोशिश करूँगा तो ये मेरे को रिडायरेक्ट कर देगा होम पर, ठीक है। तो ये मेरा सेशन सेट हो चुका है। अभी देखिए क्या है, मैंने एक मिनट के लिए सेशन सेट किया है। तो देखिए अभी आपको चेक करना है तो क्या करना होगा, आप जो है अभी इसे को यहीं पे यहीं रोक दीजिए, ठीक है। मतलब कुछ भी मत कीजिए, इस पेज को रीलोड मत कीजिए, ना कुछ कीजिए, मतलब इस साइड पर कुछ भी मत कीजिए। और एक मिनट बाद आप अगेन आइएगा तो आपका जो है सेशन लॉग आउट हो जाएगा। तो देखिए मैं यहीं पे वीडियो को पॉज कर देता हूँ एंड then एक मिनट बाद आता हूँ यहाँ पे, जैसा कि मेरी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है सेम एज इट इज दिखाई देगा, ठीक है। मैं लौट के आऊँगा जब, फिर हम रिफ्रेश करेंगे तो हमारा लॉगिन पर रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो गाइज मैं आ चुका हूँ, थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया मुझे क्योंकि मैं थोड़ा बाहर घूमने चला गया। तो देखिए अब मैं देखिए यहाँ पे देखिए सेम वैसा ही पेज है एंड देन मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। तो रिफ्रेश किया, देख सकते हैं ऑटोमेटिकली मेरा सेशन एक्सपायर हो चुका है। तो ये आप चेकआउट कर सकते हैं, आपने आपने अपने साथ किया होगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पर ई एन वी फाइल में या कॉन्फ़िगरेशन में आप चेक कर सकते हैं config dot P H P file में, और वहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। लाइक अगर आपको वन ईयर का लगाना तो आप क्या करेंगे, तो देखिए आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे सिंपल क्या करने वाले होंगे कि सिक्सटी सिक्सटी मिनट और ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है, और यहाँ पे आप कर देंगे इंटू थ्री सिक्सटी फाइव, मतलब तीन सौ पैंसठ डे। पर आपको यहाँ पे ऐसे नहीं करना गुणा भाग, तो आपको यहाँ पे इनका कैलकुलेशन करके आपका बनता है five two five six double zero. मुझे इसलिए याद है क्योंकि मैंने आज ही कंपनी में यहाँ पे ट्राई किया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे इतना पास कर सकते हैं, आपका वन ईयर तक के लिए आपका सेटिस्फैक्शन हो जाएगा, आपका लाइफ टाइम सेशन सेट। तो ये उसके बाद फिर यहाँ से सेशन आउट होगा। तो आई होप अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो थोड़ा सा भी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक ठोकें एंड then मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। सो थैंक यू, मिलते रहेंगे हम ऐसे ट्यूटोरियल्स के साथ।